हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से हमारे channel all about learning पे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो energy stored in a capacitor होता है। दैट मीन्स कि कितनी एनर्जी जो है एक कैपेसिटर जो है वो स्टोर कर पाता है, ठीक है। uh, तो आपको पता है कि कैपेसिटर जो है वो क्या होता है। कैपेसिटर एक डिवाइस है जो यूज होता है कि uh, एक चार्ज को स्टोर करवाने में या फिर होल्ड करवाने में आप कैपेसिटर का यूज करते हैं, ठीक है। तो कैपेसिटर कितना चार्ज, आपको पता है C is equal to Q by V, तो चार्ज यहाँ पर सामने सामने डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कैपेसिटर के। That means capacitor की जितनी ज्यादा कैपेसिटी होगी उतना ही चार्ज वो स्टोर कर पाएगा। That means कि कितना ज्यादा वो स्टोर कर पाए वही उसकी Capacitance कमानी जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर बात यहाँ पर एनर्जी की आ रही है कि कितनी एनर्जी की बात हम यहाँ पर कर पा रहे हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि in the case of charging of capacitor some external agency, agency का यहाँ पर agent, sorry agent, agent means यहाँ पर एक्सटर्नल सोर्स की बात हो रही है और यहाँ पर सोर्स जो है वो बैटरी है, ठीक है। Pulls electron from positive plate से इलेक्ट्रॉन को खींचती है और कैपेसिटर तक इसे लेके जाती है, ठीक है, और transfer them to the negative plate, तो नेगेटिव प्लेट को ये इलेक्ट्रॉन्स जो है वो फेंके जाते हैं। सम वर्क जो है वो किया जाता है यहाँ पर transferring this charge which is stored in the capacitor in the form of the electrostatic energy. और ये जो काम है, ये जो वर्क डन जो है वो होता है, ये एक स्टोर किया जाता है एज ए किसके, as a form of energy. तो इस एनर्जी के तौर पर इसे स्टोर जो है कैपेसिटर करता है, ठीक है। अब आप ऐसे समझिए कि let Q be a charge of capacitor, Q जो है वो चार्ज है कैपेसिटर में, at any time then potential of capacitor जो है वो is given by V is equals to C by, sorry Q by C. आपको पता है C is equals to Q by V के बराबर होता है, ये आपको पता है कि C is equals to Q by V के बराबर होता है। हमने कुछ नहीं किया, इस V को उठा के इस तरफ कर दिया और C को हमने नीचे उतार दिया, ठीक है। तो यहां से हमें कैपेसिटर का पोटेंशियल जो है यहाँ पर मिल गया, ठीक है। अब आगे चल के small amount of work done in giving additional charge, जब हमें ड्यू डी क्यू जो है कैपेसिटर को देना है तो वो हमें small amount of work done यहाँ पर करना पड़ेगा, जो कि डी डब्ल्यू से हम यहाँ पर लिखेंगे और V into D Q के नाम से आगे हम इसके लिखेंगे। V की वैल्यू हम यहाँ से यहाँ पुट कर देंगे तो Q बाई C यहाँ पर आ जाएगा। टोटल जो है, जब हमें टोटल वर्क डन हम यहाँ पर निकालना होगा तो हम कैसे निकाल पाएंगे, इसको इंटीग्रेट कर देंगे सिंपल। तो यहाँ से डी डब्ल्यू डी और डिफरेंशिएशन और integration cancel, W is equal to one by C common क्योंकि ये कांस्टेंट है, और इंटीग्रेशन जीरो से लेके क्यू तक यहाँ पर चलेगी और क्यू डी क्यू की इंटीग्रेशन यहाँ पर होगी। One by C common, sorry common नहीं, one by C is constant, तो क्यू स्क्वेयर बाय टी। आपको पता है क्यू का क्यू डी और ये cancel, Q into Q Q square upon में जो है वो टू रहेगा और क्यू यहाँ पर है और यहाँ पर जीरो है, ठीक है।
अब जब हम आगे देखते हैं तो W is to one by two C, ये टू ये वाला है, ठीक है, तो one by two C Q square into Q point zero, तो ये अपर माइनस लोअर लिमिट हो जाएगा, क्यू स्क्वायर माइनस जीरो, तो ये one by two C into Q square, ये आपका टोटल वर्क डन जो है वो निकल जाएगा, ठीक है। अब this total, this work done is stored in capacitor, ये जो काम है यही आपकी एनर्जी है एक तरीके से देखा जाए तो, इसको हम Electrostatics Potential Energy भी कह सकते हैं, जिसे हम U से यहाँ पर डिनोट करते हैं, that is U is equal to one by two C Q square. अब हमें एक चीज और पता है कि Q that means charge, हमने यहाँ पर पता था कि C is equal to, sorry, C is equal to Q by V के बराबर होता है। अब यहाँ से हम अगर इस C के साथ इसे V के मल्टीप्लाई कर दें तो Q is equal to C V हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, Q is equal to C V के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यही हम यहाँ पर पुट कर रहे हैं, Q is equal to C V, तो U की value one by two C C V square, इस Q की जगह पे C V C V का square, U is equal to one by two C C का स्क्वायर एंड V का स्क्वायर, अलग अलग से स्क्वायर चढ़ा दिया, कुछ नहीं किया। U is equal to one by two C V square. अब आप सोच रहे होंगे कैसे, ये एक जो इसके जो अपॉन में जो C है, एक ये यहाँ से और एक ऊपर, दोनों कैंसिल हो गए तो ऊपर एक ही बचा, तो one by two C V square. तो ये एक दूसरी इक्वेशन है capacitor की एनर्जी की, ठीक है। अब दूसरी चीज आगे आपको एक चीज और पता है कि सी वी जो है वो क्यू के बराबर होती है, यहाँ से पता चल रहा है, पीछे भी हमने देखा। तो आप सी वी की जगह पे क्यू पुट कर सकते हो, जी हाँ बिल्कुल, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं इसके one by two C into V into V, क्योंकि V into V V square के बराबर होगा, ठीक है। तो C इंटू वी आपको पता है कि किसके बराबर होता है, C इंटू वी क्यू के बराबर होता है, तो U is equals to one by two Q N के बराबर होता है, ठीक है, Q V sorry Q V के बराबर। तो ये तीनों की तीनों इक्वेशंस जो हैं ये ही एनर्जी, वो एनर्जी है जो स्टोर होती है किसी capacitor के बीच में, ठीक है। तो आप तीनों की तीनों इक्वेशंस को याद रखिए, क्योंकि इन इस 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 इक्वेशन की बेसिस पे बहुत सारे एंट्रेंस जो है वो jee mains या फिर स्टेट लेवल के जो इंजीनियरिंग से एग्जाम्स होते हैं उनमें देखे जाते हैं, ठीक है। तो आप इन इक्वेशंस को अच्छे से पढ़ लीजिए और इन्हें बहुत बार इसे रिवाइज करिए ताकि ये अच्छे से दिमाग में रहें, ठीक है। तो ये था आज, आज का हमारा टॉपिक एनर्जी जो स्टोर होती है capacitor के बीच में। तो अगर आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इसे शेयर करें उसके साथ जिसे इसकी नीड है, ठीक है। Thanks for watching.